दोस्तों, अगर आप दसवीं पास हैं तो आप जो है इस फायरमैन वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सेंट्रल लेवल की जॉब है, आप देख सकते हैं ministry of defence army air defence college. ये एक कॉलेज है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा रन किया जाता है। आर्मी एयर डिफेंस के नाम से ये कॉलेज है। ये कहाँ अवस्थित है? तो उड़ीसा में अवस्थित है। और इस कॉलेज में फायरमैन की जो है शानदार वैकेंसी निकल के आ चुकी है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे पंद्रह रहने वाले हैं। अगर आप दसवीं पास हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, लेकिन अभी जो है एडवर्टाइजमेंट में ये नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। जैसे रोजगार समाचार में जो है नोटिफिकेशन जारी होगा उस दिन से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएंगे। फिलहाल समझते हैं इस वैकेंसी की संपूर्ण जानकारी के बारे में, किस तरह से सिलेक्शन होगा, कौन लोग फॉर्म को भर सकते हैं, आपकी height कितनी होनी चाहिए, एज कितनी होनी चाहिए, सब चीज़ हम यहाँ पे समझने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट नोटिस यहाँ पे जारी किया गया है। यहाँ बोला गया application are invited from Indian national citizen, मतलब आप एक इंडियन नेशनल सिटीजन हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, यानी ऑल इंडिया के लोग यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। ग्रुप सी सिविलियन की पोस्ट यहाँ पे रखी गई है। Army AD college Golabandha, the eligible candidates will address their application to army air defence college Golabandha PO Ganjam district Odisha. मतलब ये जो आपका ये कॉलेज है आर्मी एयर डिफेंस कॉलेज, वो कहाँ पे है? तो गोलाबंधा में है। और डिस्ट्रिक्ट कौन सा पड़ता है? तो गंजम ओडिशा में अवस्थित है। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो आप जो है इस एड्रेस पे एप्लीकेशन फॉर्म को भेज सकते हैं। कैसे भेजना है ये सब चीज़ हम बताएंगे। अब यहाँ लिखा है कि so as to reach within forty five days from the date of publication of the advertisement in the employment newspaper. मतलब जिस दिन रोजगार समाचार में ये जारी होगा उस दिन से 45 दिन इसका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का। तो अभी रोजगार समाचार में जारी नहीं हुआ है, जल्द ही जारी होने की संभावना है। अगले वीक में जो रोजगार समाचार आएगा उसमें पूरा जो है है कि आपका आ जाएगा, कम कंफर्म है। जैसे इसका आ जाएगा रोजगार समाचार में, उस दिन मैं आप लोगों को फॉर्म भरने का पूरा प्रोसेस बता दूंगा, कैसे फॉर्म को भरने हैं और फॉर्म भरने का प्रोसेस क्या है, सारी जानकारी के साथ कैसे फॉर्म लिफाफा तैयार करना है, कैसे, ये सब चीज़ हम बताएंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए जो भी डेट होगा, age limit हुआ या qualification, वो सब जो है लास्ट डेट पे यहाँ पे काउंट करे जाएंगे। तो लास्ट डेट अभी तो कंफर्म नहीं है ना, अब हो सकता है कि इस वीक में आ जाए रोजगार समाचार में या उसके अगले वीक में आ जाए, अब ये कंफर्म नहीं है। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे पंद्रह रहने वाले, जनरल के लिए सात, एससी के लिए दो, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए चार और ईडब्ल्यूएस के लिए एक वैकेंसी रिजर्व किया गया है। एक्स सर्विसमैन के लिए एक वैकेंसी को रिजर्व किया गया है। age limit की बात करें तो जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए अठारह से सत्ताईस वर्ष उम्र सीमा, एससी एसटी के लिए अठारह से बत्तीस वर्ष और ओबीसी को अठारह से तीस वर्ष की उम्र सीमा दी गई है। यहाँ पे बोला गया A B S C S T OBC candidates applying against general post are not Entitled to any relaxation age limit experience. मतलब ये अगर कोई बंदा चाह रहा है कि वो जनरल कैटेगरी में फॉर्म भरे, इसमें से कोई भी कैटेगरी का बंदा अगर चाहे इसमें फॉर्म भरना तो वो भर सकता है, लेकिन उनको जो है एज रिलैक्सेशन यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। देख रहे हैं यहाँ पे साफ साफ ये चीज़ लिखा गया है, अपर एज में जो छूट मिलता है उनको, क्योंकि सेंट्रल लेवल की गवर्नमेंट जॉब है तो सेंट्रल लेवल में तीन साल का ओबीसी को और पाँच साल का एससी एसटी को छूट मिलता है। अब बात आती है यहाँ पे qualification के बारे में, salary के बारे में। अगर सिर्फ आप दसवीं पास हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। qualification सिर्फ दसवीं पास, इसके अलावा कोई एक्स्ट्रा qualification आपको नहीं चाहिए। सिर्फ दसवीं पास है तो फॉर्म को आप भरेंगे। लेवल टू की salary है, ज़बरदस्त salary है, उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ। आपकी स्टार्टिंग salary ना फ्रेंड्स थर्टी के आपका बनना स्टार्ट हो जाएगा स्टार्टिंग में ही, क्योंकि उन्नीस हज़ार नौ सौ आपका बेसिक पे salary है, इसमें D A P A other allowances वगैरह तमाम चीज़ें यहाँ पे ऐड होती है, तो तीस हज़ार के आसपास salary बच जाती है। फायरमैन की आपकी वैकेंसी है, इसमें बोला गया है कि आप जो है फिजिकली फिट होने चाहिए, capable to performing strenuous duties and must have pass the test specified below. मतलब आपको जो है एक फिट बंदा होना चाहिए, परफॉर्मेंस परफॉर्मिंग आपको काम करना आना चाहिए। अब यहाँ पे बोला गया है कि आपकी height जो है बिना शूज पहने एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, और आपका जो है यहाँ पे कंसेशन है 2.5 सेंटीमीटर का height में किनको, तो यहाँ पे एसटी कैंडिडेट्स को, जो एसटी हैं उनको 2.5 सेंटीमीटर कम height है तो चलेगा, लेकिन बाकी सबको एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर height यहाँ पे मांगा गया है। चेस्ट बोला गया है इक्यासी दशमलव पाँच सेंटीमीटर, अनएक्सपेंडेड और अनएक्सपेंडेड पचासी सेंटीमीटर, मतलब इक्यासी से लेकर आपका जो है इक्यासी दशमलव पाँच से लेकर पचासी सेंटीमीटर तक आपको जो फुलाना आना चाहिए। वजन पचास के जी कम से कम होना चाहिए। अब आपको जो है इंडोर्समेंट टेस्ट यहाँ पे लिया जाएगा, तो इंडोरेंस टेस्ट में आपका जो है आपको लिफ्टिंग करना, मतलब आपको जो है बैग उठाना है तिरसठ दशमलव पाँच के जी का, और एक सौ तिरासी मीटर आपको जो है ट्रेवल करना है, जाना है डिस्टेंस छियानवे सेकेंड में। तो ये आपको हर एक फायरमैन वैकेंसी में कराई जाती है, और फायरमैन में थोड़ा सा टफ होता है आपका फिजिकल, तो इस चीज़ को आप प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो। उसके बाद से जब आपको क्लीनिंग करनी है two point seven metre wide ditch landing on both feet, इसकी वजह से क्लाइंबिंग करनी है थ्री मीटर का चढ़ना है, रस्सी जो होता है रोप यूजिंग करते हुए हैंड और फीट से, तो आपको रस्सी चढ़ना भी यहाँ पे हो करना पड़ता है। तो ये सारे जो है आपको बताए गए हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि आपको फॉर्म कैसे भरना है। देखिए यहाँ पे आपको जो है बताया गया है कि आपका जो फॉर्म है इस एड्रेस पे आपको भेजना है, और जब आप फॉर्म भरेंगे उसके ऊपर application for the post of ऐसा लिखना होगा, इन कैटेगरी किस कैटेगरी में भर रहे हैं, एनवलप के ऊपर आपको जो है ये सब करना है, और आपको थ्रू ऑर्डिनरी पोस्ट के माध्यम से भेजना है। ये नहीं स्पीड पोस्ट से भेज दिए या कुरियर के माध्यम से भेज दिए, नहीं, आपको ऑर्डिनरी पोस्ट के माध्यम से भेजना है, इस एड्रेस पर आपको भेजना है। एड्रेस यहाँ पे आपको दिया गया है, यहाँ से लेकर यहाँ देखिए पिन कोड तक आपका एड्रेस दिया गया है। इसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो सब आपको अटैच करना है, और एनवलप के ऊपर जो है इतना मैटर आपको लिखना है, application for the post of category ये जो भी है।
इसके बाद यहाँ पे बोला गया selection process. तो सबसे पहले आपका जो है फिजिकल टेस्ट यहाँ पे बोला गया, number of candidates will be shortlisted and called for physical test. यानी सबसे पहला आपका जो टेस्ट होगा वो आपका फिजिकल होगा। यानी जब आप फॉर्म भर के भेज देंगे उसके बाद जो है ये लोग क्या करेंगे, शॉर्टलिस्ट करेंगे कैंडिडेट्स को और उनको कॉल करेंगे फिजिकल टेस्ट के लिए। अब यहाँ बोला गया further hundred percent weightage will be given for written test. The physical test will be qualified nature only and marks awarded there will be added in the total marks while preparing merit list. मतलब ये कि आपका फिजिकल टेस्ट जो है सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होगा एंड मार्क्स अवार्डेड देयर, लेकिन marks awarded will not be added, मतलब जो भी मार्क्स आपको मिलेंगे ना फिजिकल टेस्ट में वो जो है आपका मेरिट में शामिल नहीं होगा। अब जब आप फिजिकल दे देंगे, फिजिकल आप क्वालिफाई कर जाएंगे, उसके बाद आपका जो है रिटन एग्जाम होगा। अब रिटन एग्जाम अगर आप अच्छे से क्वालिफाई नहीं करते तो फिर आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो देखिए written exam will be consist question general intelligence, reasoning, numerical aptitude, general English, general awareness, ये सब आपके क्वेश्चंस रहते हैं। इस सब सब्जेक्ट से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। जो जनरल कंपटीशन का होता है ना वही सेम यहाँ पे रहता है। इसके बाद से यहाँ पे आपको जो है सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, कैसे आपको फॉर्म को भरना है, तो जो भी आपका रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स है, सर्टिफिकेट्स है, वो सब आपको जो है यहाँ नीचे में दिया हुआ है। इन सब डॉक्यूमेंट्स को अटैच करना है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, ठीक है ना, और आपको भेजना है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको फिजिकल के समय, रिटर्न के समय लगेगा। अभी आपको सिर्फ फोटोकॉपी और एप्लीकेशन फॉर्म जो है भेजना है। अब जो भी एप्लीकेशन है वो आपको हम अलग से प्रोवाइड कर देंगे, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो जैसे आवेदन शुरू होगा तभी मैं एप्लीकेशन फॉर्म प्रोवाइड करूंगा। इनका एक एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट है और उसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स है, देखिए एज प्रूफ के तौर पे दसवीं का क्लास का सर्टिफिकेट आपको बोल रहा है, इसके उससे मार्कशीट बोल रहा है दसवीं क्लास का, फोटोकॉपी अगर आप S C S T O B C हैं तो आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट का जो है फोटोकॉपी, ओबीसी के केस में आप जो है क्या करेंगे, अपना जो है क्रीमी लेयर अपलोड करेंगे। इसकी वजह से रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट आपको अटैच करना है एडीएम या डीएम या तहसीलदार के द्वारा बनाया हुआ। तो आप लोग आवेदन कर लीजिएगा, तहसीलदार वाला या डीएम वाला या एडीएम वाला। अगर कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी अटैच करेंगे। आर्मी पर्सन है तो army person, ex serviceman अपना डिस्चार्ज सर्टिफिकेट अटैच करेंगे। कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको चाहिए जो कि सरपंच या गजेटेड ऑफिसर के द्वारा इश्यू होना चाहिए, तो आप सरपंच के द्वारा बनवा लीजिएगा या कोई भी कैरेक्टर सर्टिफिकेट अप्लाई कर सकते हैं जो ऑनलाइन बनता है एसपी ऑफिस के द्वारा। दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको जो अटैच करना है, attested at the front by the gazetted officer, मतलब जो पासपोर्ट साइज जो आपको अटेस्टेड भी करना है गजेटेड ऑफिसर के द्वारा करवा के अटेस्टेड, और उसको आपको अटैच करना है। One to be pasted on the application form, एक आपको एप्लीकेशन फॉर्म पे पेस्ट करना है। Another will be pasted on the call letter, एक कॉल लेटर भी आता है इनका, उस पर पेस्ट करना है। आधार कार्ड आपको लगेगा और ये सब जो है इन, अगर कोई भी मतलब जब ओवर राइटिंग या इरेजिंग या इनकरेक्ट या इनकम्प्लीटिंग इन्फॉर्मेशन आप देते हैं तो आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा, ये बता रहे हैं यहाँ पे। और बोला गया candidates are required to enclose self address envelope, एक आपको सेल्फ एड्रेस इन्वलप भी आपको अटैच करना है जिस पर आपका एड्रेस लिखा होना चाहिए, और उसके ऊपर जो है अफिक्स विथ रुपीज़ फोर्टी, मतलब चालीस रुपये का जो है उस पर पोस्टल स्टाम्प भी आपको अटैच होना चाहिए, ताकि उधर से वो लोग आपको कॉल लेटर भेज सके। मतलब मान लीजिए आपका एक ये लिफाफा हो गया, मेन लिफाफा, जिस पे आप जो है यहाँ लिख दिए application for the post of fireman, ये कैटेगरी, यहाँ पे टू वाला एड्रेस लिख दिए, ठीक, और यहाँ फ्रॉम वाला एड्रेस लिख दिए। अब इसके अंदर जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है वो सब आप इसके अंदर रख दिए। इसके अलावा ये जो एनवलप आप है, इस सेल्फ एड्रेस एनवलप भी इसके अंदर रखना है। इसके ऊपर चालीस रुपये का पोस्टल स्टाम्प आपको चिपकाना है और ये मेन लिफाफा जो है इसको आपको भेजना है। इसके अंदर जो है छोटा सा एक लिफाफा सेल्फ एड्रेस होना चाहिए, तो ये यहाँ पे रूल होता है। अब यहाँ पे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। एप्लीकेशन जो है आपका यहाँ पे जानकारी के बारे में बताया गया है, आप एक बार जरूर पढ़ेंगे फॉर्म भरने से पहले। अब यहाँ पे प्लेस ऑफ वर्क बोला गया, कहाँ आपको मतलब काम कराए जाएंगे, तो Army Air Defence College जी इनका एपीओ है वहाँ पे आपको कराए जाएंगे with all India service liability. इनका जहाँ जहाँ मतलब एपीओ है वहाँ आपको कॉल मतलब जो है ये लोग जॉब देंगे। Army Air Defence College का जहाँ जहाँ मतलब ऑफिसेज हैं वहाँ वहाँ आपको जो है देंगे। लेकिन ये आपका जो रिटन टेस्ट होगा ये इनके ही जगह पे होगा, जो भी आपका ट्रेनिंग जो भी चीज़ें होगी इनके जो Army Air Defence है वहाँ पे ही होगा। I hope friends आप लोग समझे होंगे इस वैकेंसी के बारे में। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।